ठंडी रोटी ठंडी रोटी खालो उसने अपने पती से वैसा ही कह दिया तो वह चिड गया कि मा तो कहती ही है यह भी कहना सीख गई यह है अपनी इस्तरी से बोला कि बता रोटी ठंडी कैसी कैसे हुई रोटी भी गरम है, दाल साग भी गरम है, फिर तौ ठंडी रोटी कैसे कहती है वह बोली, कि यह है, तो आपकी मा जाने, अपने आपके मा ने में को ऐसा कहने के लिए कहा था इसलिए मैंने कहे दिया वह बोला कि मैं रोटी नहीं खाऊंगा मा तो कहती ही थी तु भी सीख गई मा भेरा आई तो उसने भव से पूछा कि क्या लड़के ने वोजन कर लिया वह बोली कि उन्होंने तो वोजन किया ही नहीं उल्टा नाराज हो गया मा ने लड़के से पूछा तो वह बोला कि मा तु तो रोजना कहती थी कि थंडी रोटी खा ले और मैं सहे लेता था अब यह भी कहना सीख गई रोटी तो गरम होती हैं तु बता कि रोटी थंडी कैसे है मा ने पूछा कि थंडी रोटी किसको कहते हैं वह बोला सुबह की बनाई हुई रोटी शाम को ठंडी होते हैं ऐसे ही एक दिन की बनाई हुई रोटी दूसरे दिन ठंडी होते हैं बासी रोटी ठंडी और ताजा रोटी गरम होती है मा ने कहा बेटा अब तुम विचार करके देख तेरे बाप की जो कमाई है वह थंडी वासी रोटी है गरम ताजी रोटी तो तब होगी जब तूँ खुद कमा कर लाएगा लड़का समझ गया और मा से बोला कि अब मैं खुद कमाऊंगा और गरम रोटी खाऊंगा इस तहने से यह सिक्सा मिलती है कि विवा होने के बाद ठंडी रोटी नहीं खाने चाहिए अपनी कमाई की रोटी खाने चाहिए जब भगवान राम बनवास में गए तब रावन शिता जी को ले गया किसी भी रामान में यह सुनने में नहीं आया कि राम जी ने भरत को समाचार दिया हो कि रावन मेरी इस्तरी को ले गया तुम मेरी साहिता करो कारण कि राजा राम ने इस बात को समझते थे कि विवा किया है तो इस्तरी की रक्षा करना उसका पालन करना मेरा कर्तव है उन्होंने अपनी बुजाओं के बल से पहले सुगरिव की साहिता की पीछे उससे साहिता ली सुगरिव को राजे कोस, पूर और नारी ये चार चीजें दिला कर रहा अपने एक इस्तरी के लिए सा और बच्चों का पालन पोशन करने की ताकत हो यह है ताकत नहीं हो तो विवा नहीं करना चाहिए धन्यवाद